लिटिया को तो बुखा ले, आज उसे मत भिजियो दोस्तों, पिछली कुछ दिनों पहले हमने दर्शकों के कहने पर उनकी फेवरिट सपोर्टिंग कला का राज माता जी के बारे में वीडियो बनाई थी जिसे दर्शकों ने काफी पसंद किया तो राज माता जी के बारे में तो आप सभी को जानकारी मिल गई लिकिन हमारे एक दर्शक राहुल कुमार के कहने पर हम उनके लिए राज माता जी की बेटी सवीता जी के बारे में जानकारी लेकर आए है दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया था कि राज माता जी के तीन बेटे थे और एक बेटी सवीता जीने सुधा के नाम से भी जाना जाता है लिकिन फिल्मों में अभिने के दोरान उनका नाम सवीता पड़ा राज माता की तरह सवीता जीने भी कई बहतरीन फिल्मों में काम किया है इन सभी फिल्मों में उन्हें सहायक कलाकार के तौर पर देखा गया आप जैसा की स्क्रीन पर उनकी तस्वीर देख पा रहे होंगे इसी तस्वीर के जरीए आपकी यादे ताजा हो रही होंगी कि हाँ हमने इन्हें फिल्मों में तो देखा है लेकिन इन छोटे मोटे कलाकारों पर दर्शकों का ध्यान बेहद कम जाता है लेकिन ये दर्शकों की चाहा है जो राहुल कुमार जैसे दर्शक उनके बारे में जानने की इच्छा रखते हैं सवीता जी ने अपनी माता राज माता जी के नक्षी कदम पर चलते हुए कि उन्होंने बेहद कम फिल्मों में काम किया हो और इन्हें आसानी से भुला दिया जाए इन्हें हर साल 20-30 फिल्में आफर होती थी और ये उन फिल्मों में छोटी मोटी भूमिकाओं में नजर आती रही और धेरो फिल्मों में काम किया वहीं अगर उनकी नीजी लाइफ के बारे में बात की जाए तो इन्होंने हिंदी सिनेमा के सपोर्टिंग एक्टर जमना दास जी से विवा किया था जी हाँ यही है उनके पती जिनने आपने कई फिल्मों में कॉमेडी करते हुए देखा है इनके बारे में हम आपको अगली वीडियो में विस्तार से बताएंगे फिलाल बात चल रही है एक्टरस सवीता जी की जिनोंने हर किरदार को बेहद उम्दा तरीके से निभाया हलाकि वक्त के साथ इन्हें हिंदी सिनेमा धीरे धीरे भुलाती चली गई और एक वक्त ऐसा आया कि उनके बारे में किसी तरह की कोई भी जानकारी सोशल मेडिया पर उपलब्ध ही नहीं रही यहां तक कि उनके बारे में लोग ये तक नहीं जानते हैं कि आखिर फिल्मों में नजर आ रही इस सपोर्टिंग कलाकार का असली नाम क्या है सोशल मेडिया पर बस इतनी जानकारी है कि ये राजमाता जी की बेटी है और इन्होंने भी फिल्मों में काम किया है बस इतना ही इसके अलावा उनके बारे में किसी तरह की कोई जानकारी उपलब्ध नहीं खेर आज ये भी नेत्री हमारे बीच नहीं है साल 2007 में इनका निधन हो चुका है और उनकी पती जमनादास और माता राजमाता जी कभी काफी समय पहले निधन हो चुका है आखरी समय में इनका परिवार काफी तंगाली से गुजरा इनका परिवार एक वक्त को चौल में रहने को मजबूर हुआ और अंतिम समय काफी कश्ट में रहा तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक आप सब अपना न्थ्यान रखें बाई बाई